हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो दी टेक सब कुछ चलन और आज की वीडियो पोको के आपको मिनी स्मार्टफून के उपर होने वाली है इस पोन में हमें क्या कुछ इस्पेक्स मिलेंगे कितनी प्राइस में आने वाला है और क्या इस स्मार्टफून को बाय करना सही रहेगा या नहीं तो दोस्तो काफी टाइम से इस चैनल पर आपको वीडियो देखन को नहीं मिल रही होगी तो मैं तोड़ा सा किसी और आगे किसी और वीडियो में आपको बतां हुआ वहीं आपसे आपको इस चैनल पर regular वीडियो बगरा देखने को मिलेंगी तो अगर आप इस टाइम पर एक नया स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हैं और आपका बजट 15-20,000 रुपे का है इस इस पाटफोन का लेंडिंग पेज फ्लिपकार्ट की वैससे पर आप देख सकते हैं इस इस पाटफोन के सबसे पहले डिजाइन की बात कर लेते हैं यहाँ पर इसकी एर शेप का डिजाइन हमें एस विजल देखने को मिलेगा रियर में ट्रिपल कैमरा सेटप विद पोको की ब्रैंड नहीं होगी और फ्रंट में सेंटर पंचोल कैमरा के साथ में यह आने वाला है वहीं इसकी डिस्प्ले की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर 6.67 इंच का एक फुल HD AMOLED डिस्प्ले में देखने को मिलेगा जो की 120Hz refresh rate के साथ में आएगा तो यहाँ पर यह X का एक main highlight feature हो सकता है तो overall display आपको इस smartphone की इसके price recording काफी कमाल की मिलेगी अब बात कर लेते हैं इस smartphone के performance की तो यहाँ पर performance wise भी यह smartphone काफी कमाल को होने वाला है इस smartphone में Snapdragon 778G chipset मिलेगा जो की 5G connectivity के साथ में आता है वहीं यह processor काफी powerful है जो की 6 nanometer की technology पर आता है तो इसमें आप अपने सभी favorite games वगारा easily play कर सकते हैं साथ में multitasking हो गया या फिर daily usage में आप काफी बढ़ी है तरिके से इस smartphone को use कर सकते हैं वही RAM और रोम की बात की जाए तो इसमें हमें 2 variant देहनों को मिल सकते हैं 6 plus 128 GB and 8 plus 256 GB जिसमें की आपको LPDDR4X RAM with UFS 2.2 stories टाइप दिया जाएगा और यह smartphone dual SIM support करेगा बट इसमें आपको memory card बगारा लगाने का option नहीं मिलता वैसे आप में से कितने लोग इस time पर memory card का use करते हैं अपने smartphone में comment करके जोड़ से बताना नेक्स्ट अब बात कर लेते हैं इसके camera की तो इस smartphone के rear में triple camera setup आपको देहनों को मिल रहे हैं जिसमें की primary lens 108 विक्सिकल का होगा second lens यहाँ पर 8 विक्सिल का ultra wide lens होगा और third यहाँ पर 2 विक्सिल का macro lens दिया जाएगा वहीं इसके front में 69 विक्सिल का selfie camera मिलेगा तो overall camera setup भी यहाँ पर काफी अच्छा हमें देहन को मिलेगा अब बात कर लेते हैं इस smartphone के battery की तो यह smartphone 5000 mAh बैटरी के साथ में आएगा जिसमें की आपको 67 watt का turbo charging वाला charger इसके box में देखने हो बलेगा तो काफी fast तरीके से आप इस smartphone को charge कर पाएंगे अब इसके other feature की बात कर लेते हैं तो यह smartphone out of the box android 13 पर आ सकता है जिसमें की आपको dual sim लगाने का option तो दिया जाएगा बट memory card आप इसमें नहीं लगा सकेंगे इसके लावा Dolby Atmos वाले dual speaker मिलेंगे USB Type-C, 3.5 mm headphone jack, side mounted finger print scanner और बाकी के सभी चोटे मोटे सेंसर आपको इस smartphone में मिल जाएगे अब बात कर लेते हैं इस smartphone के price की तो यह smartphone first sale में आपको special discount के साथ में मिलेगा जिसमें की इसकी price 20,000 रुपीज के आसवास में हो सकती है बाकी first sale के बाद में इसकी जो price जाएगी वो 23,000 रुपीज तक चली जाएगी वहीं दोस्तो अभी हाली में Redmi ने अपनी 12 series भी launch की है जिसमें कि इसकी टक्कर का Note 12 Pro 5G smartphone हमें देखने को मिलता है बट Poco में performance आपको थोड़ी ज़्यादा better मिलेगी क्योंकि यहाँ पर हमें Snapdragon 778G chipset देखने को मिलता है और Poco company अपने smartphone की जो price है वो काफी ज़्यादा aggressive रखती है सबी बाकी जितने भी competitor है इस time पर smartphone के तो यहाँ पर भी आपको इस smartphone की काफी अच्छी price देखने को मिलेगी तो दोस्तो अगर आपका budget 20,000 रूपे के आसपास है तो आप इस smartphone को ज़रूपे से खरीच सकते हैं बाकी दोस्तो वीडियो चले होता है और प्लीज वीडियो को लाइक कर दिना मैं मिलता हूँ आप से कर इसी नए वीडियो में तब तक के लिए take care and good bye